Very most IMP question, past ईयरों के पेपरों के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। देख अब यहाँ पे क्या दिया है, F O B value of machine तेरे को दे दिया है एट थाउजेंड यूके पाउंड, बराबर। लास्ट नंबर का सम्स है तो एट थाउजेंड यूके पाउंड है, तो हम लोग करेंगे क्या, एट थाउजेंड यूके पाउंड हम लोग यहाँ पे जो लिख देंगे, ठीक है। उसका तो हम लोग क्या करेंगे, सब खर्चे ऐड कर देंगे। इसके पहले हम लोग ने देखा ना कौन से खर्चे ऐड नहीं करने हैं, बाइंग कमीशन ऐड नहीं करना है, रिटेनेबल जो भी गुड्स वगैरह, रिटेनेबल पैकिंग मटेरियल उसको ऐड नहीं करना है, और जो भी एक्सपेंसेस वगैरह तुमने इंडिया के अंदर किया हुआ है उसको भी ऐड नहीं करना है। तीन चीज़ों को ऐड नहीं करना, बाकी सबको ऐड कर देना। अच्छा, फ्रेट वगैरह तो क्या आएगा लास्ट में आएगा, तभी फ्रेट को हम लोग रहने देते हैं। डिज़ाइन का खर्चा कितना किया, फाइव हंड्रेड यूके पाउंड, तो five hundred UK pound design का खर्चा हम लोग ऐड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद क्या बोला हुआ है तेरे को, तो भाई उसके बाद बोला commission payable local agent, local agent का कमीशन है टू परसेंटेज। हम कमीशन तो कौन सा नहीं लेंगे, बाइंग कमीशन नहीं लेंगे, तो लोकल एजेंट वाला तो ले लेंगे। तो एट हंड्रेड के टू परसेंटेज आएगा कितना, वन सिक्सटी यूके पाउंड आएगा। अच्छा, ये सब वो सबका प्लस कर देंगे तो कितना आएगा, eight six six zero. F O B value as per the custom मेरे को मिल जाएगा। एफ ओ बी के वैल्यू के अंदर मैं क्या करूँगा, इंश्योरेंस ऐड कर दूंगा और फ्रेट ऐड कर दूंगा। अब मेरे को क्वेश्चन के अंदर फ्रेट तो मेरे को दिया गया है, ये है ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, इंश्योरेंस नहीं दिया तो इंश्योरेंस तो मैं क्या करूँगा, one point one twenty five percentage ले लूँगा, कंपलसरी फिक्स, ठीक है। अच्छा, फ्रेट यहाँ पर जो क्या दिया हुआ है, एयर के थ्रू दिया है। इसके पहले वाले क्वेश्चन के अंदर हम लोग ने देखा कि भाई अगर फ्रेट एयर के थ्रू तेरे को दिया गया है तो क्या करना है, ये जो फ्रेट तेरे को एयर के थ्रू जो है उसकी वैल्यू एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर वो एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज से ज़्यादा होगी तो फिर हम लोग क्या करेंगे, एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज लेंगे, ज़्यादा वाली नहीं लेंगे। देख अभी हम लोग ने एफ ओ बी ढूंढा, ठीक है, हमारा एफ ओ बी कितना है, एट सिक्स सिक्स ज़ीरो। अच्छा, एट सिक्स सिक्स ज़ीरो का हम लोग ने ट्वेंटी परसेंटेज किया तो आंसर आया कितना, वन सेवन थ्री टू। इसका मतलब कि फ्रेट वन सेवन थ्री टू से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे फ्रेट है कितना, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड, मतलब वन सेवन थ्री टू से ज़्यादा है ना। अगर फ्रेट ज़्यादा होगी तो हम एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज ले लेंगे। तो इसका मतलब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो ज़्यादा है ना तो वन सेवन थ्री टू ले लेंगे। सपोज समझ लो फॉर एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे ट्वेंटी फाइव हंड्रेड के बदले फिफ्टीन हंड्रेड होता, पंद्रह सौ होता, बराबर है। तो हम लोग ने जो भी एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज किया तो आंसर कितना आया, वन सेवन थ्री टू, बराबर है। यहाँ पे तेरे को कितना दिया है, पंद्रह सौ दिया है, तो हम लोग क्या करेंगे, पंद्रह सौ ले लेंगे। कॉन्सेप्ट क्या आएगा, अगर फ्रेट पेड बाय एयर है वो एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंटेज से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंट करिए तो कितना आंसर आता है, वन सेवन थ्री टू। अब यहाँ पे तो तेरे को ट्वेंटी फाइव हंड्रेड दिया है ना, तो ज़्यादा है क्या, ज़्यादा दिया है ना, तो हम लोग लिखेंगे कितना, वन सेवन थ्री टू लिखेंगे।
अगर यहाँ पे कम होता, जैसे पंद्रह सौ होता तो हम पंद्रह सौ लिखते हैं, कम हो तो वो वाली वैल्यू लिखनी है, अगर ज़्यादा होए तो एफ ओ बी के ट्वेंटी परसेंट जो भी होगा वो वाली वैल्यू हमारे को ले लेनी है, ठीक है। फ्रेट भी हो गया, इंश्योरेंस हो गया, सबका प्लस वगैरह करेंगे तो सी I F value मिलेगी। सी आई वैल्यू को हम लोग क्या करेंगे तो भाई जो भी फॉरेन एक्सचेंज का रेट है उसके अंदर हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। फॉरेन एक्सचेंज का रेट इसके पहले डिटेल में वीडियो बना दी है। फॉरेन एक्सचेंज का रेट हमेशा लेना कौन सा है, तो भाई जो बिल ऑफ एंट्री के टाइम का जो फॉरेन एक्सचेंज का रेट हो ना वो वाला लेना है। कौन सा आएगा, सिक्सटी एट आएगा। इसके लिए हम लोगों ने क्या किया हुआ है, सिक्सटी एट से मल्टीप्लाई किया है। जिसको नहीं पता चला कि क्यों सिक्सटी एट लिया हैगा तो उसकी वीडियो पूरी अपलोड की है, चार या पाँच मिनट की वीडियो है, बट पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। इसका भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा ना, परसेंटेज का भी हो जाएगा। तो पहले वो वाली वीडियो देख लो, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वाला आंसर आएगा। इसके ऊपर क्या आएगा, बेसिक कस्टम ड्यूटी हम लोग लगा देंगे। बेसिक कस्टम ड्यूटी देखिए यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर दी है, दो कस्टम ड्यूटी दी है, तो लेने की कौन सी, तो जो लास्ट नंबर के डेट वाली हो, लास्ट नंबर के डेट के ऊपर ये वाली आती है, तो ये वाली ले लेंगे। कितने परसेंटेज, ट्वेल्व परसेंटेज आएगा, तो ट्वेल्व परसेंटेज हम लोग ले लेंगे। ये वाली वैल्यू के ट्वेल्व परसेंट ले लिया तो ये वाली वैल्यू आ जाएगी। नहीं कंपलसरी फिक्स है, social welfare surcharge, basic custom duty जितनी हो उसके ऊपर दस टका कंपलसरी फिक्स है, वो ले लेने का। ले लिया सेवन वन थ्री वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू, ये वाली वैल्यू, सब वो सबका प्लस करूँगा तो टोटल मेरे को वैल्यू मिल जाएगी। अब क्वेश्चन में दूसरा क्या दिया हुआ है, तो भाई क्वेश्चन में मेरे को आई जी एस टी दिया है। आई जी एस टी तो मैं सबसे लास्ट में निकालूंगा, पर ये वाली वैल्यू के ऊपर आई जी एस टी निकाल दूंगा तो लैंडेड वैल्यू मेरे को इतनी मिल गई, ठीक है। अच्छा, एसेसेबल वैल्यू थी कितनी, इतनी, मेरे को प्रोडक्ट पड़ी कितने में, इतने में, मतलब इसमें से मैं इसको माइनस कर दूंगा तो जो आंसर आएगा वो मेरा क्या होगा, कस्टम ड्यूटी होगा ना, ठीक है। इतने में मैं प्रोडक्ट लेके आया था और ये सब तरीके के मैंने टैक्स वगैरह पे किए और मेरे को इतने रुपए में प्रोडक्ट पड़ी, तो इसमें से इसको लेस कर दो तो भाई टोटल कस्टम ड्यूटी तुम्हारे को पता चल जाएगी। या तुम क्या कर सकते हो, तो भाई मैंने बेसिक कस्टम ड्यूटी इतनी दी, सोशल वेलफेयर सरचार्ज इतना दिया, ने आई जी एस टी इतना दिया हैगा, मतलब eight five five nine four, eight five five nine ने one four five three three eight, ये तीनों का भी प्लस करोगे तो भी ये वैल्यू आ जाएगी। और ये पंद्रह मार्क के अंदर दो हज़ार अठारह के अंदर भी पूछा गया क्वेश्चन है, दो हज़ार उन्नीस के अंदर भी क्वेश्चन पूछा गया है, दो हज़ार बीस इक्कीस कोविड था, दो हज़ार बाईस के अंदर तो खाली यूनिट नंबर वन टू की एग्जाम थी, यूनिट नंबर थ्री फोर जो था वो एम सी क्यू के अंदर था, ठीक है।